इस प्रोडम को स्लॉल करते हैं, question क्या कहते है, number 1 divided by 5 leaves a remainder 3. What is a remainder when the square of the same number is divided by 5? तो क्या कह रहा है कि कोई एक number है, उसको जब 5 से divide करते हैं, तो हमें remainder 3 देता है. और अब question में कह रहा है कि हम इस नंबर को अगर हम उसका square कर दें और फिर उसे 5 से divide करें तो हमें क्या remainder मिलेगा यह हमें question में पूछ रहा है तो अगर हम देखते हैं कि माली यह x को वो एक number है ठीक है उसको जब हम 5 से divide करते हैं तो हमें remainder क्या बचता है 3 बचता है तो यह number अगर निकालना चाहिए तो वो number क्या होगा x 5x plus 3 वो number होगा जिसको 5 से divide करने पे 3 remainder मिलेगा आप यहाँ देख भी सकते हैं कि अगर हम इस चीज को 5 से divide करें तो यह वाला term तो completely divide हो जाएगा जो remainder देगा वो यह वाला term देगा और वो क्या है 3 है तो 5x plus 3 वो number है जो divide करने पे 5 से 3 remainder देता है ठीक है आगे question फर्दर क्या पूछता है कि अगर इसका हम square कर दें और फिर 5 से divide करें तो क्या remainder मिलेगा हमें तो आईए हम इसका square कर लेते है 25x square हम इसको expand कर ले रहे है प्लस 30x plus 9 और यह क्या हो जाएगा आपका यह यहाँ पर 5 आजाएगा आप देख पाएगे कि यह वाला term है यहाँ पर 25 है तो यह completely divide होगा 5 से यह 30 last में 0 है इसमें लास्ट में 0 है तो वो क्या हो जाएगा वो भी 5 से completely divide होगा हमें जो remainder देगा वो यह वाला term remainder देगा ठीक है तो 9 को जब 5 से divide करते हैं तो हमें remainder क्या मिलता है 4